हेलो गाइस, जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारा Steno for all YouTube channel है। यहाँ बेसिक से लेकर एक्सपर्ट लेवल की आपको क्लास उपलब्ध कराई जा रही है। जो छात्र RSMSSB की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए सौ शब्द प्रति मिनट की गति पर डिक्टेशन है। साथ ही ये UPP की तैयारी Uttar Pradesh Police SI Steno की तैयारी वाले छात्रों के लिए भी लाभदायक डिक्टेशन है। Bihar Police की जो तैयारी वाले छात्र हैं एएसआई Steno की पोस्ट के लिए, उनके लिए भी बहुत कारगर डिक्टेशन है। क्योंकि मैं कहना चाहूँगा, अगर आप केवल पाँच मिनट की डिक्टेशन लिखने की प्रैक्टिस करते हैं तो ज़रूरी नहीं आप सफलता प्राप्त कर सकें परीक्षा हॉल में। जब तक आप अधिक से अधिक लिखने का प्रयास नहीं करेंगे तब तक आप सफलता के दो कदम दूर रहेंगे। तो आप प्रयास करिए कि हंड्रेड शब्द प्रति मिनट की गति पर कोई भी डिक्टेशन लिखें, जो अगर टेस्ट आपका एट्टी पर है तब उस तरह से इसको आप रिड्यूस जो पिच है इसको कम कर सकते हैं, अधिक भी कर सकते हैं। आफ्टर ये लाइव होने के बाद में आप इसको जब डिक्टेशन गूगल पे हमारे यूट्यूब चैनल पर अपलोड हो जाती है तब आप इसको कम और अधिक करके लिख सकते हैं। चलिए आते हैं आज की डिक्टेशन की ओर। हमारी वेबसाइट पर जाकर भी आप टाइप करके देख सकते हैं, बताया जाता है प्रतिदिन, जिसको नहीं पता उसको भी बता देते हैं। Steno for all dot com हमारी वेबसाइट है। प्राइस में जाकर आप किसी भी गति के आधार पर इंग्लिश या हिंदी की डिक्टेशन के लिए आप किसी भी प्लान के आधार पर अपना यहाँ रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। UP police, Bihar Police और RSMSSB सभी परीक्षाओं के लिए यहाँ पर बहुत सारे प्लान अवेलेबल हैं। किसी स्पेशल परीक्षा की तैयारी वाले छात्र या बेसिक या एक्सपर्ट जो रिपोर्टर पद के लिए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए यहाँ पर भी आप देख सकते हैं। चलिए आते हैं डिक्टेशन की ओर। रेडी। अथर्ववेद में कहा गया है, हमारे दाहिने हाथ में कर्म है और बाएं हाथ में विजय अर्थात फल। इसका तात्पर्य यह है कि कर्मफल मनुष्य के अपने हाथों में है, कहीं ढूंढने की जरूरत नहीं। कर्मफल ही पुरुषार्थ के रूप में फलित होता है, इसलिए कर्म सिद्धि ही पुरुषार्थ सिद्धि है। विज्ञान के अनुसार इस धरती पर जितनी ऊर्जा है कभी नष्ट नहीं होती, केवल रूप बदलता है। मानवकृत कर्म भी ऊर्जा का ही एक रूप है जो फल के रूप में प्रत्यावर्तित होकर मनुष्य के पास आते हैं। यही विज्ञान की क्रिया प्रतिक्रिया का सिद्धांत है। शायद कोरोना काल की यह विकट आपदा भी दुनिया के किन्हीं बुरे कर्मों की परिणति है।
यह दुनिया भी मानवकृत कर्म का ही प्रतिरूप है। मनुष्य चाहे तो अपने कर्मों का रूप बदलकर दुनिया का रूप बदल सकता है, फिर जीवन तो बदलेगा ही। गीता में भगवान कृष्ण मनुष्य को निश्चित करने के लिए कहते हैं कि मनुष्य का कर्म करने का करने में अधिकार है, फल में नहीं। कर्मों का फल अवश्यंभावी है, उसके लिए चिंतित होने की आवश्यकता नहीं। इसलिए अपेक्षित परिणाम न मिलने पर अवसादग्रस्त हो कर्तव्य पथ से विरत न हो। यह मंत्र कर्म नियोजन का आधार भी है और अवसाद मुक्त जीवन का शुभारंभ भी। वास्तव में कर्म साधन भी है, साधना भी, कहे योग भी है, आराधना भी। कर्म जीवन का आधार भी है, जीवन का धार भी। इसीलिए निष्काम कर्मयोग ज्ञान और भक्ति दोनों का मूल है, क्योंकि कर्म से सब संभव है, कर्म के बिना कुछ भी नहीं। अतएव मानव मन में कर्म के प्रति समर्पण भाव भरने के लिए कहा गया, इस धरती की अक्षय संपदा का भोग कर्मनिष्ठ वीरों द्वारा ही किया जाता है, कर्मविरत कायरों द्वारा नहीं। आइए हम अपने प्रत्येक कर्म को उपासना बनाकर देश और समाज हित में आगे बढ़ते हुए प्रकृति प्रदत्त इस खूबसूरत दुनिया को और अधिक खूबसूरत बनाएं। कर्म को पूजा कहने का उद्देश्य यही तो है। प्रतिवर्ष जून तीन जून को विश्व साइकिल दिवस मनाया जाता है। इसका उद्देश्य सभी वर्गों के बीच साइकिल के प्रयोग को बढ़ावा देना है। डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन को साइकिल चलाने वालों का स्वर्ग कहा जाता है। इसे दुनिया की सबसे अच्छी ग्रीन इकोनॉमी वाले शहरों में भी गिना जाता है। यहाँ के 50 प्रतिशत से अधिक लोग साइकिल का इस्तेमाल करते हैं। इस शहर में कारों से पाँच गुना साइकिलें हैं। करीब साठ हजार की जनसंख्या वाले इस शहर में 400 किलोमीटर की सड़क विशेष तौर पर साइकिल चलाने वालों के लिए बनाई गई है। इसी प्रकार प्राकृतिक सौंदर्य के लिए मशहूर नीदरलैंड की साइकिल संस्कृति और साइकिल प्रेम भी अद्भुत है। नीदरलैंड साइकिल की नीति से भी इसे प्रोत्साहन मिला है। यहाँ आम नागरिक ही नहीं बल्कि नीदरलैंड के प्रधानमंत्री मार्क रूट भी साइकिल से ही दफ्तर जाते हैं। एम्स्टर्डम शहर की रिंग रोड और लेन साइकिल वालों के लिए विस्तृत नेटवर्क से लैस है। साइकिल चलाने की यह संस्कृति केवल एम्स्टर्डम नहीं बल्कि सभी डच शहरों में भी है। नीदरलैंड की साइकिल नीदरलैंड की सीमा से बाहर निकलें तो जर्मनी के बड़े शहर बर्लिन में 78 फीसद लोग आवाजाही के लिए साइकिल का इस्तेमाल करते हैं। चीन में लगभग 38 प्रतिशत, बेल्जियम में बेल्जियम और स्विट्जरलैंड में 48 प्रतिशत, जापान में सत्तावन प्रति सत्तावन और फिनलैंड के लगभग 60 प्रतिशत लोग साइकिल चलाते हैं, जबकि इनके मुकाबले भारत में केवल मात्र 10 प्रतिशत लोगों के पास ही साइकिलें हैं। जहां भारत में प्रति हज़ार लोगों पर 90 साइकिलें हैं तो चीन में एक सौ उनचास साइकिलें हैं। भारत में आखिर भारतीय साइकिल निर्माता संघ द्वारा समर्थित टेरी द्वारा एक आर्थिक पर्यावरण और सामाजिक मूल्यांकन किया गया। पहली बार किए गए अध्ययन में आर्थिक लाभों के बारे में जानने की कोशिश की गई। अध्ययन में अनुमान लगाया गया कि सामान्य तौर पर 8 किलोमीटर की औसत दूरी के लिए यदि दो पहिया या चार पहिया वाहनों के बजाय साइकिल का प्रयोग 50 प्रतिशत तक किया जाए तो इस दिशा में 27 अरब रुपए के ईंधन की बचत होगी। यदि यही यात्रा 5 किलोमीटर तक की की जाए तो इसके परिणाम स्वरूप वार्षिक स्वास्थ्य लाभ चौदह हज़ार पैंतीस रुपये के बराबर होगा, जो शारीरिक गतिविधि में वृद्धि के कारण होता है। इसके अलावा कम वायु प्रदूषण के कारण 241 अरब रुपए की बचत हो सकती है। साइकिल चलाना पैदल चलने से अधिक फायदेमंद है। साइकिल के नियम इस्तेमाल से साइकिल के नियमित इस्तेमाल से कैंसर का खतरा 45 प्रतिशत और दिल की बीमारी का खतरा 46 प्रतिशत तक कम हो जाता है। आज देश में वाहनों की तादाद बढ़ रही है, प्रदूषण भी बढ़ रहा है। ऐसे में हमें साइकिल जैसे पर्यावरण हितैषी विकल्प को जीवन में अपनाने के साथ देश में साइकिल संस्कृति को प्रोत्साहन देने की ज़रूरत है। पिछले दो तीन वर्ष में वृक्षारोपण के लिए जैसे दिलचस्पी दिखाई गई, उससे पता चलता है कि प्रदेश के लोग पर्यावरण संरक्षण को उत, लेकर उत्सुक हैं। सरकार का प्रयास भी सराहनीय रहा है। इस बार सूखे से 33 फीसद हरित आवरण हासिल करने का राज्य सरकार ने रक्षा लक्ष्य निर्धारित किया है। ग्रामीण विकास विभाग खुद दो करोड़ पौधे लगाने की योजना बना रहा है। यह अच्छी बात है कि सरकार निजी भूमि पर भी पौधारोपण को प्रोत्साहित कर रही है। अब लोगों को चाहिए कि अधिक से अधिक पौधे लगाएँ, न सिर्फ गांवों में बल्कि शहरों में भी फलदार के अलावा औषधीय पौधे लगाए जाएँ। नीम पीपल को प्राथमिकता दें। उद्यान विभाग को चाहिए कि योजना के तहत वह लोगों को अधिक से अधिक पौधे उपलब्ध कराए। इसके लिए जगह जगह शिविर लगाएँ ताकि किसानों को आसानी से उनकी इच्छा के मुताबिक पौधे उपलब्ध हो जाएँ। अभी तक जिला मुख्यालय या प्रखंड मुख्यालयों में ही पौधे वितरित करने की व्यवस्था रही है। इसे गांव-गांव तक पहुँचाने की ज़रूरत है। पिछला अनुभव बताता है कि जितनी संख्या में लोग पौधों की मांग करते हैं, वह पूरी नहीं हो पाती। इसके लिए अधिकारियों को पहल करनी होगी। हालाँकि राज्य सरकार मनरेगा में सामाजिक वानिकी योजना के तहत प्रत्येक ग्राम पंचायत में पौधरोपण अभियान चलाने की योजना बना रही है। इसके तहत डेढ़ करोड़ इमारती और 50 लाख फलदार पौधे लगाए जाएँगे। सड़क तथा तालाबों के किनारे भी पौधरोपण की योजना है, लेकिन सिर्फ पौधे लगाने से ही काम नहीं चलेगा, इनकी सुरक्षा भी करनी होगी। यह हमारी डिक्टेशन समाप्त होती है। जो भी करना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, गूगल मीट का लिंक दिया गया है, आ जाइए पढ़ते हैं। दोनों डिक्टेशन हो चुकी हैं। प्रतिदिन इसी तरह से रहा करेगा।
और जो टाइप करके देखना चाहते हैं, हमारी वेबसाइट पर कंटेंट दिया गया है, आप इसको जाकर वेबसाइट पर देख सकते हैं, कर सकते हैं और अपनी गलतियों का स्वतः मूल्यांकन सॉफ्टवेयर के द्वारा आपकी कॉपी का मूल्यांकन आपको प्राप्त होता है।